हम सभी की कंट्री India, जिसका official name Republic of India है, इसे हम बहुत सारे नेम से जानते हैं, जैसे कि Bharat और हिंदुस्तान। और अब ऑपोजिशन का दावा है कि जो गवर्नमेंट है वो India के official name को चेंज करना चाहती है। और ये सभी स्पेकुलेशन स्टार्ट हुए with the invitation of G20 summit. इस इनविटेशन के अंदर जैसा कि आपको दिख रहा होगा कि President of India की जगह President of Bharat इनवाइट कर रहा है। पर मेरा सवाल ये है कि क्या ये चेंज इतना आसान होगा? क्या ऑफिशियली हम India के नेम को चेंज कर सकते हैं? constitution का जो आर्टिकल 1 है उसमें स्पेसिफिकली लिखा है India that is Bharat, लेकिन ये जो दो वर्ड्स हैं इन्हें इंटरचेंजेबली यूज़ नहीं किया जा सकता। और अगर कोई भी चेंज किया जाता है नेम के अंदर फ्रॉम रिपब्लिक ऑफ India तो उसके लिए बहुत सारे अमेंडमेंट्स की ज़रूरत है, जैसे कि इंडियन constitution में हर जगह चेंजेस करने पड़ेंगे, यूएन की सभी कंट्रीज़ को बताना पड़ेगा, इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगी कि name change हो रहा है। आज के हमारे वीडियो में हम समझेंगे कि ये जो पूरी कंट्रोवर्सी है नेम की, ये स्टार्ट कैसे हुई और अगर सच में India का name change होता है तो उसका पूरा प्रोसीजर क्या होगा। तो ये जो पूरी कंट्रोवर्सी है वो एक्चुअली में G20 summit के इनविटेशन से नहीं बल्कि उससे भी पहले मोहन भागवत की एक स्पीच से स्टार्ट हुई थी। मोहन भागवत जो कि चीफ हैं हिंदू नेशनलिस्ट ऑर्गेनाइजेशन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के, उन्होंने अपनी स्पीच में कहा था कि हमें अपनी कंट्री के लिए वर्ड Bharat यूज़ करना चाहिए इंस्टेड ऑफ India. उस समय ऐसा लगा था कि ये सिर्फ मोहन भागवत की आइडियोलॉजी है, उनकी सोच है, लेकिन जब सच में G20 summit के इनविटेशन पर President of India की जगह President of Bharat लिखा गया तो ये स्पेकुलेशन सामने आने लगे कि ऐसा सच हो सकता है, सच में जो गवर्नमेंट है वो ये name change कर सकती है। इसके अलावा अगर हम पीएम modi की इंडोनेशिया विजिट को मेंशन करें तो उस जगह भी प्राइम मिनिस्टर ऑफ Bharat लिखा है instead of India in an official note. दो काफ़ी सारे जो bjp लीडर्स हैं वो इस अप्रोच को सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से इस रिगार्ड में कोई भी कंफर्मेशन नहीं आया। गवर्नमेंट का कहना है कि ये सिर्फ र्यूमर्स है, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। अगर हम India और Bharat इन दोनों ही नेम्स के ओरिजिन पे गौर करें तो जो नेम India है it is an anglicisation of the Sanskrit word for the Indus river Sindhu, और इसे इंट्रोड्यूस किया गया था during the crown's rule over India from 1858 to 1947। दूसरी तरफ जो नेम Bharat है इसका भी जो ओरिजिन है वो संस्कृत से ही होता है from ancient Hindu religious text the Puranas. ये जो टेक्स्ट है ये डिस्क्राइब करता है Bharat को as a large land mass जहाँ पर ह्यूमंस रहते हैं, और इस लैंड मास का जो एक रीजन है it is referred to as Bharatvarsha. इसके अलावा भी एक पॉपुलर नेम यूज़ किया जाता है हमारी कंट्री के लिए, वो है हिंदुस्तान, जिसका पर्शियन में मतलब होता है लैंड ऑफ द इंडस, और ये एक बहुत ही पॉपुलर वे था India को रेफर करने का during the Mughal era and is frequently invoked by the Hindu nationalist. लेकिन कभी भी इसे हमारे constitution में ऑफिशियली रिकॉग्नाइज नहीं किया गया as a legal name for India. और ये जो name change का पूरा क्योस है ये पहली बार अराइज नहीं हुआ है, इससे पहले भी कई बार जो है केसेस फाइल किए गए हैं, पी I S file की गई हैं बिफोर द सुप्रीम कोर्ट कि India का नाम बदलकर Bharat रख दिया जाए।
इनफैक्ट 2016 के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने ये ऑब्जर्व किया था, जो India के लोग हैं, पीपल हैं, they are free to call the country as India और Bharat, यानी जैसे लोगों की इच्छा है वो चाहे अपनी कंट्री को India बोले या Bharat बोले, ये उनकी चॉइस है। लेकिन इस तरीके से पीआईएल फाइल करने का कोई भी पॉइंट नहीं है एंड जजेस have decline to wade into the controversy. But अगर सच में अब India का name change होता है तो India अकेली ऐसी कंट्री नहीं होगी। इससे पहले भी वर्ल्ड के अंदर बहुत सारी कंट्रीज़ ने अपना name change किया है, जैसे कि Turkey ने अपना name change किया था टू Turkey. ये जो name change किया गया था इसका एम था ताकि कंट्री का जो रिच कल्चर, वैल्यूज़ और सिविलाइजेशन है उसको बेटर रिप्रेजेंटेशन मिल सके ऑन द ग्लोबल स्टेज। इसके अलावा The Netherlands का भी name change हुआ था फ्रॉम Holland. ये जो मूव था वो रिफ्लेक्ट करता है नेशन के एस्पिरेशन को, ताकि वो प्रोजेक्ट कर सके अपने आप को as an open, inventive and inclusive country. अगर हम हमारे neighbours की बात करें तो Sri Lanka ने भी डिस्कार्ड किया था अपना कॉलोनियल नेम Ceylon इन 2011, ताकि वो असर्ट कर सकें अपनी इंडिपेंडेंस को और रिमूव कर सकें historical remnants of Portuguese and British rule. जो प्रेजेंट डे Thailand है इसे हम पहले Siam के नाम से जानते थे। जो ये वर्ड है Siam, it was rooted in Sanskrit, जिसे किंगडम ऑफ Thailand से रिप्लेस किया गया था। अगर हम Myanmar की बात करें तो पहले हम Myanmar को Burma के नाम से जानते थे, लेकिन ये जो name change है वो 1989 के अंदर हुआ था ताकि वो रिफ्लेक्ट कर सके लिंग्विस्टिक एक्यूरेसी। सो हम देख सकते हैं कि name change of a country is not a new thing in the world. इससे पहले भी बहुत सारी कंट्रीज ने अपने नेम्स चेंज किए हैं, लेकिन ये name change इतना आसान नहीं होता। इसके अंदर बहुत सारे स्टेप्स होते हैं जो कि फॉलो करने होते हैं, बहुत सारे चेंजेस करने पड़ते हैं पूरी कंट्री के अंदर। लेकिन ऑपोजिशन का मानना है कि जो गवर्नमेंट है वो पार्लियामेंट के स्पेशल सेशन के अंदर जो कि सितंबर में होगा उसमें India का नाम बदल के Bharat करने के लिए एक स्पेशल रिजोल्यूशन ला सकती है। और इसके लिए जो पहला स्टेप गवर्नमेंट को लेना होगा would be to propose an amendment to the constitutionofindia, जो कि हमारी कंट्री का सुप्रीम लीगल डॉक्यूमेंट है। और इसके अंदर कुछ भी चेंज करने के लिए it requires a two third majority vote in both the houses of parliament, that is Lok Sabha और राज्यसभा, दोनों ही जगह टू थर्ड मेजॉरिटी वोट चाहिए होगा या फिर एक स्पेशल मेजॉरिटी चाहिए होगी depending on the specific provisions of the constitution. इसके अलावा पब्लिक सपोर्ट और कंसेंसस की ज़रूरत होगी। वो उन्हें कैसे मिलेगी? With public opinion as well as consultations with various stakeholders. और अगर ये name change होता है तो it would need to be legally defined, यानी जो भी रेफरेंसेज हैं टू द ओल्ड नेम उन सभी को अपडेट करना पड़ेगा in various laws, documents and international treaties. इसके अलावा इंटरनेशनल रिकग्निशन की भी ज़रूरत होगी। तो अगर India का name change होता है और जो भी नया नाम रखा जाएगा तो उसे ज़रूरत होगी कि जो बाकी कंट्रीज़ या फिर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो उसे रिकग्नाइज करें, और इस रिकग्निशन के लिए डिप्लोमेटिक एफर्ट्स की ज़रूरत होगी। और एक बार ये name change जो है वो ऑफिशियल हो जाता है, ऑफिशियली अप्रूव हो जाता है, तो कुछ प्रैक्टिकल स्टेप्स भी लेने पड़ेंगे, जैसे कि सारे ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स अपडेट करने पड़ेंगे। इसके अलावा passport, currency, various administrative and governmental systems को भी ये जो नया नेम रखा जाएगा, चेंज किया जाएगा, उसे उस नए नाम को रिफ्लेक्ट करना होगा। सो वी कैन सी कि ये जो name change है वो इतना आसान नहीं है, इतना ईजी नहीं है, बहुत सारे स्टेप्स हैं जो कि गवर्नमेंट को फॉलो करने पड़ेंगे। नाउ लेट्स सी जब ये स्पेशल सेशन होगा कि उसमें क्या होता है, क्या एक्चुअली में India का नेम बदल के Bharat होगा या फिर ये सिर्फ ऑपोजिशन के स्पेकुलेशंस हैं और ऐसा कुछ भी नहीं होगा। I hope this information was helpful to all of you. Please do like, share and subscribe to my channel. Thank you.